हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक और नए वीडियो में। इस वीडियो में आप सीखेंगे कि आप ms word के अंदर कुछ इस प्रकार से id card को डिजाइन कैसे कर सकते हैं। अगर आप ms word के अंदर id card डिजाइन करना चाहते हैं तो इस वीडियो को आपको पूरा देखना होगा। वीडियो अगर जो आपको पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। चलिए इस वीडियो को मैं शुरू करता हूँ। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले id card बनाने के लिए सबसे पहले आपको अपने कंप्यूटर या फिर लैपटॉप के अंदर ms word को ओपन कर लेना है। चलिए मैं अपना ms word को ओपन कर लेता हूँ। जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं कि मैंने ms word के अंदर आपको दिखाने के लिए यहाँ पर id card पहले से बनाकर रखा है, ताकि दोस्तों आपको पता चल जाए कि कुछ इस प्रकार से इस वीडियो में id card आप बनाना सीखेंगे। तो सेम इसी प्रकार से दोस्तों आपको मैं ms word के अंदर एक id card बनाकर आपको दिखाऊंगा। तो चलिए मैं एक नया id card आपको बनाकर दिखाता हूं। तो इसको दोस्तों मैं डिलीट कर देता हूं। तो मैं कंट्रोल ए करता हूं और यहां से मैं डिलीट बटन को प्रेस कर कर ये, ये वाला id card को मैं डिलीट कर दिया हूँ। उसके बाद दोस्तों मैं अपना एक नया id card आपको क्रिएट कर कर दिखाता हूं, ताकि दोस्तों आप भी अपने id card को बना सकें। id card बनाने के लिए दोस्तों सबसे पहले आपको इंसर्ट टैब पर क्लिक करना है। जैसा कि दोस्तों आप देख रहे हैं कि मैंने इंसर्ट टैब पर क्लिक किया है। उसके बाद आपको शेप्स पर क्लिक करना है। शेप्स पर क्लिक करने के बाद दोस्तों इसमें एक शेप्स मिलता है आपको रेक्टेंगल शेप्स के नाम से। जैसा कि दोस्तों आपको दिख रहा होगा, मैं थोड़ा सा जूम कर देता हूँ स्क्रीन ताकि आपको दिखे। जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं, इस शेप्स को आपको सिलेक्ट कर लेना है। अपने माउस से सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों इसको सिंपल सा यहाँ पर ड्रैग करना है, जैसा कि आप अब यहाँ पर देख रहे हैं। ड्रैग करने के बाद दोस्तों ऊपर में एक फॉर्मेट खुलेगा, जैसा कि आप अभी देख रहे हैं। जब आपने जब आप शेप्स को ड्रैग कीजिएगा तो ऊपर में एक फॉर्मेट के नाम से एक विंडो खुलेगा। इसमें दोस्तों जब आप इधर आइएगा तो इसमें आपको इसका विड्थ और हाइट को सेट करने का यहाँ पर दिखाएगा। तो इसमें दोस्तों आपको क्या करना है, चलिए यहाँ पर मैं जूम कर देता हूँ ताकि आपको दिखे। इसमें दोस्तों आपको टू लिखना है। जैसा कि दोस्तों आप देख रहे हैं कि इसमें आपको हाइट में टू और विड्थ में दोस्तों थ्री पॉइंट फाइव आपको लिखना है। उसके बाद आपको अपने माउस से एक बार अपने पेज पर क्लिक कर दीजिएगा। एक बाद दोस्तों जो आपने शेप्स क्रिएट किया था वो आपका id card के साइज में यहाँ पर सेट हो चुका है। अब चलिए हम अपना यहाँ पर id card बनाना मैं शुरू करता हूँ। id card बनाने के लिए सबसे पहले आपको अपना शेप्स को एक बार सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों इसका जो फॉर्मेट विंडो खुलता है इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन आपको मिलेगा शेप्स फिल का, जैसा कि आपको दिख रहा होगा। शेप्स फिल पर क्लिक करने के बाद इसमें दोस्तों एक कलर आपको भरना है। जो भी कलर आपको पसंद आता है उस कलर का आप यूज कीजिएगा। जैसे कि मान लीजिए मैं ये वाला कलर को मैंने सिलेक्ट कर लिया है। सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको नीचे में एक ऑप्शन मिलेगा शेप्स आउटलाइन, इस पर भी क्लिक कर कर अपने आउटलाइन को यहाँ पर कलर सिलेक्ट कर सकते हैं। जो आपको ब्लैक अच्छा लगता है तो आप अपने आउटलाइन को ब्लैक रख सकते हैं, या फिर दोस्तों कोई और कलर आप, आपको अच्छा लगता है तो इसमें से दोस्तों बहुत सारा कलर मिलता है, तो इसमें से जो भी आपको पसंद आता है उसका आप यूज कीजिएगा। चलिए अभी मैं ब्लैक को ही सिलेक्ट कर लेता हूँ। ब्लैक को सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों दोबारा से शेप्स आउटलाइन पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आपको इसमें विथ पर क्लिक करना है और अपना जो शेप्स आउटलाइन का जो लाइन है उसको दोस्तों थोड़ा सा आप यहाँ से मोटा कर लीजिएगा, यानी कि इसका जो चौड़ाई रहेगा, विथ रहेगा, उसको आप बढ़ा लीजिएगा। जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हैं कि मैं यहाँ पर अपने शेप्स को यहाँ पर सेट कर लिया हूँ। उसके बाद दोस्तों अब देखिए यहाँ से क्या करना हो, उसके बाद दोबारा से आपको इंसर्ट टैब पर क्लिक करना है, उसके बाद शेप्स पर क्लिक करना है, दोबारा से आपको वही रेक्टेंगल शेप को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद इसको भी कुछ इस प्रकार से यहाँ पर ड्रैग करना है, जैसा कि आप अब यहाँ पर देख रहे हैं। ड्रैग करने के बाद दोस्तों सिंपल सा अपने शेप्स पर राइट क्लिक कीजिए। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन आपको मिलेगा एडिट पॉइंट। एडिट पॉइंट पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके शेप्स में एक चारों तरफ से रेड रेड का एक आउटलाइन यहाँ पर इंसर्ट हो जाएगा। इस आउटलाइन में दोस्तों आपको इस वाले पॉइंट पर एक बार क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर एक वाइट का पॉइंट दिखने लगेगा। इसमें दोस्तों सिंपल सा इस वाले पॉइंट को अपने शिफ्ट बटन को प्रेस करना है और यहाँ पर ला ले जाकर इसको रख देना है। जैसा कि दोस्तों आप अब यहाँ पर देख रहे हैं, माउस से क्लिक कीजिए, उसके बाद अपने शिफ्ट बटन को छोड़ दीजिए, ये यहाँ पर सेट हो चुका है। उसके बाद दोस्तों आपको यह दिख रहा होगा ये व्हाइट वाला पॉइंट, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको ऊपर की ओर कुछ इस प्रकार से खींचना है, जैसा कि दोस्तों आप अब यहाँ पर देख रहे हैं। खींचने के बाद दोस्तों एक बार आपको बाहर क्लिक कर देना है, तो यहाँ पर आपका शेप्स का जो कटिंग रहेगा यहाँ पर रेडी हो चुका है। उसके बाद आपको इस पर क्लिक करना है, इसका शेप्स आउटलाइन पर क्लिक करना है, उसमें आपको नो आउटलाइन कर देना है और इसका जो साइज रहेगा थोड़ा सा आप नीचे की ओर कुछ इस प्रकार से बढ़ा लीजिएगा, जैसा कि दोस्तों आप अब यहाँ पर देख रहे हैं। उसके बाद आपको अपने शेप्स में इसको अच्छी प्रकार से फिट करना है अपने साइज के अनुसार। तो चलिए मैं यहाँ पर अपने अनुसार से इसको मैं थोड़ा सा एडजस्ट कर लेता हूँ ताकि यहाँ पर अच्छा होगा। आप दोस्तों इसको सेट करने के लिए अपने कीबोर्ड का जो राइट लेफ्ट का बटन होता है उसका भी यूज आप कीजिएगा, तो यहाँ पर सेट अच्छे प्रकार से हो जाता है, जैसा कि दोस्तों आप अब यहाँ पर देख रहे हैं। उसके बाद दोस्तों अब मैं क्या करूँगा, उसके बाद इसको मैं सिलेक्ट करूँगा। सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों इसमें मैं एक, एक कोई शेप पर जाकर कोई एक कलर को मैं फिल कर लेता हूँ। अभी के लिए मैं ब्लैक कलर को फिल करता हूँ, बाद में मैं चेंज करूँगा। जैसे कि मान लीजिए इसमें मैं रेड कर देता हूँ। ऐसे को कलर को सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको अपने शेप्स को एक डुप्लीकेट बना, बना लेना है। डुप्लीकेट बनाने के लिए आप अपने कीबोर्ड से कंट्रोल के साथ डी बटन को प्रेस कीजिएगा तो आपका शेप्स यहाँ पर डुप्लीकेट हो जाता है। उसके बाद आपको शेप्स फिल पर क्लिक कर कर इसका जो कलर रहेगा उसको आपको ब्लैक सिलेक्ट कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर सेंड टू बैकवर्ड पर क्लिक कर कर इसको आपको सेंड टू बैक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपको दोबारा से यहीं पर एक ऑप्शन आपको मिल जाता है ब्रिंग फॉरवर्ड का, इस पर आपको क्लिक कर कर यहाँ पर आपको ब्रिंग फॉरवर्ड पर क्लिक कर देना है। तो आपका जो रेड का शेप्स रहेगा वो ऊपर आ जाएगा और जो ब्लैक का रहेगा वो नीचे चल जाएगा। तो इस प्रकार से दोस्तों आपको काम कर लेना है और इसको भी सेम इस प्रकार से इसको एडजस्ट कर देना है ताकि आपको यहाँ पर अच्छे प्रकार से फिट हो जाए। तो कुछ इस टाइप से इसको मैं एडजस्ट कर रहा हूँ, जैसा कि दोस्तों आप अभी यहाँ पर देख रहे हैं। तो चलिए अपने जो कीबोर्ड का जो राइट लेफ्ट का बटन होता है उससे मैं यहाँ पर इसको एडजस्ट कर लिया हूँ, जैसा कि दोस्तों आप अब यहाँ पर देख रहे हैं। उसके बाद दोस्तों मैं क्या करूँगा, जो ऊपर का शेप्स आपने देखा इसको इस पर मैंने क्लिक किया है। उसके बाद मैं फॉर्मेट पर क्लिक करता हूँ, उसके बाद मैं शेप्स फिल पर जाता हूँ, उसके बाद यहाँ पर ग्रेडियंट पर क्लिक कर कर यहाँ पर नीचे में एक ऑप्शन आपको मिलेगा मोर ग्रेडियंट पर, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको ग्रेडियंट फिल पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों इसमें आपको कलर फिल करना है। कलर फिल दोस्तों आप अपने हिसाब से कीजिएगा, जैसे कि यहाँ पर एक आप, आपको ऑप्शन मिलता है बॉक्स ऐड करने का। जो बॉक्स आप यहाँ पर देख रहे हैं वन टू, तो इसी बॉक्स में दोस्तों जब आप कलर फिल कीजिएगा तो आपके शेप्स में दो कलर अप्लाई होंगे, या फिर दोस्तों जब आप इस पर प्लस पर क्लिक कीजिएगा तो एक बॉक्स आपको और दिखाई देगा। इसमें दोस्तों आप चाहें तो इस पर क्लिक कर कर यहाँ से कलर को सिलेक्ट कीजिएगा तो आपके बॉक्स में तीन कलर सिलेक्ट होगा। तो दोस्तों मैं यहाँ पर दो ही कलर रखता हूँ, तो इसलिए इस वाले तीसरा कलर को यहाँ से मैं बॉक्स को मैं डिलीट कर देता हूँ। और इस कलर में दोस्तों मैंने ब्लू को फिल किया, जैसा कि दोस्तों आप अभी देख सकते हैं। और इस इस बॉक्स में मैंने यहाँ से ब्लैक कलर को फिल किया है। तो आप चाहें दोस्तों तो सेम इसी प्रकार से रख सकते हैं, या फिर चाहें तो आप अपनी मर्जी से कलर को सिलेक्ट कर सकते हैं। इतना काम जब आपका हो जाएगा दोस्तों तो इसको आपको सिंपल से यहाँ से क्लोज कर देना है। क्लोज करने के बाद आपको दोबारा से इंसर्ट पर क्लिक करना है, उसके बाद आपको शेप्स पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आपको ये सर्कल वाला शेप्स को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको शिफ्ट बटन को प्रेस कर कर कुछ इस प्रकार से यहाँ पर इसको ड्रॉ करना है, जैसा कि दोस्तों आप अभी यहाँ पर देख रहे हैं। इतना काम करने के बाद दोस्तों इसको आपको बीचों बीच में यहाँ पर सेटअप कर देना है। उसके बाद आपको इसका आउटलाइन को वाइट कर देना है। उसके बाद आपको दोबारा से शेप्स फील पर क्लिक करना है और इसमें आपको पिक्चर पर क्लिक कर कर अपने स्कूल या फिर कोचिंग संस्था का लोगो को इंसर्ट कर देना है। तो चलिए मैं अपना कोचिंग संस्था का जो भी लोगो है उसको यहाँ से मैं इंसर्ट कर देता हूँ। तो आप देख सकते हैं जो भी मेरे कोचिंग संस्था का लोगो था यहाँ पर इंसर्ट हो चुका है। अब चलिए इसका जो साइज है थोड़ा सा इसको मैं बढ़ा देता हूँ और इसको मैं यहाँ पर अच्छी प्रकार से सेट कर दिया हूँ, जैसा कि दोस्तों आप अभी यहाँ पर देख रहे हैं। उसके बाद दोस्तों अब मैं क्या करेंगे, अपना यहाँ पर स्कूल का नाम, उसका एड्रेस मैं लिखता हूँ। उसको लिखने के लिए दोस्तों आपको इंसर्ट टैब पर क्लिक करना है। उसके बाद एक ऑप्शन आपको मिलेगा वर्ड आर्ट का, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इसमें कोई एक फ्रेम को यानी कि एक स्टाइल को सिलेक्ट कर लेना। चलिए मैं ये वाला स्टाइल को मैंने सिलेक्ट किया। सिलेक्ट करने के बाद आपको इस बॉक्स में अपना स्कूल या फिर कोचिंग संस्था का नाम को टाइप कर देना। टाइप करने के लिए सिंपल से इसको आपको सिलेक्ट करना है। जो भी आपका स्कूल का नाम या फिर कोचिंग संस्था का नाम रहेगा टाइप कर दीजिएगा। चलिए मैं टाइप कर देता हूँ। जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं कि मैंने अपना यहाँ पर अपना स्कूल का नाम को टाइप कर लिया है। तो उसके बाद आपको सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको होम टैब पर क्लिक करना है। इसका साइज को दोस्तों छोटा करना है ताकि आपके शेप्स में इसको ये यहाँ पर सेट हो जाए।
इसका साइज़ को मैं यहाँ पर छोटा किया हूँ, जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं। उसके बाद थोड़ा सा मैं और छोटा कर लेता हूँ ताकि यहाँ पर ये अच्छी प्रकार से सेट हो जाए। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना होगा, उसके बाद आपको दोबारा से फॉरवर्ड पर क्लिक करना होगा। इसमें आपको मिल जाएगा टेक्स्ट आउटलाइन, इसका आउटलाइन को नो कर देना है। नो करने के बाद दोस्तों दोबारा से होम टैब पर क्लिक करना है। इसमें दोस्तों जो फॉन्ट का बॉक्स है उस पर आपको क्लिक करना है और जो भी और जो भी दोस्तों आपको फॉन्ट पसंद आता है उसको इसमें अप्लाई कर देना है। अप्लाई करने के बाद दोस्तों इसको आपको अच्छी प्रकार से सेट करना है। अगर जो सेट नहीं हो सेट नहीं होता है तो आप साइज को थोड़ा सा छोटा और कर सकते हैं। तो कुछ इस प्रकार से दोस्तों मैंने इसको यहाँ पर सेट कर दिया, जैसे कि दोस्तों आप अब यहाँ पर देख रहे हैं। सेट करने के बाद इसी को मैं कंट्रोल डी से डुप्लीकेट कर लेता हूँ। डुप्लीकेट करने के बाद दोस्तों अब जो भी मेरा कोचिंग का एड्रेस रहेगा वो यहाँ पर मैं टाइप कर देता हूँ। जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं कि मैं यहाँ पर कोचिंग का एड्रेस यहाँ पर टाइप कर दिया है, तो आप भी टाइप कर लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों मैं क्या करूँगा, इसको भी यहाँ पर नीचे में सेट कर दूंगा। तो सेट करने के लिए सबसे पहले इसका साइज को मैं छोटा कर लेता हूँ। छोटा करने के बाद दोस्तों इसका जो फॉन्ट का जो स्टाइल है उसको उसको मैं अपने अनुसार से चेंज कर देता हूँ। और इसमें दोस्तों कलर पर क्लिक कर कर इसका कलर मैं येलो में फिल कर देता हूँ। आप भी अपने हिसाब से कलर को सेलेक्ट कर लीजिएगा। इसको मैं यहाँ पर बीचों बीच में सेटअप कर देता हूँ, जैसा कि दोस्तों आप अब यहाँ पर देख रहे हैं। तो दोस्तों ऊपर का काम मेरा रेडी हो चुका है। अब हम आते हैं नीचे में। सबसे पहले दोस्तों नीचे में हम क्या करेंगे, सबसे पहले इंसर्ट पर क्लिक करूंगा। क्लिक करने के बाद दोस्तों एक शेप्स पर क्लिक करूंगा। उसके बाद मैं एक शेप्स लूंगा। शेप्स दोस्तों आपको ये वाला सिलेक्ट करना है, जैसे कि दोस्तों आपको दिख रहा होगा। चलिए मैं जूम कर देता हूं ताकि आपको दिख जाए। आपको ये वाला शेप्स को सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों सिंपल सा आपको इसको ड्रैग करना है। ड्रैग करने के बाद आपको क्या करना होगा, उसके उसके बाद आपको इसमें देख सकते हैं कि फॉर्मेट का विंडो खुल चुका है। तो शेप्स फील्ड पर जाकर यहाँ पर आपको पिक्चर पर क्लिक करना है और जहाँ भी आपका स्टूडेंट का पिक्चर रखा हुआ रहेगा उसको सिलेक्ट कर कर इसमें आपको इंसर्ट कर देना है। तो देख सकते हैं कि यहाँ पर पिक्चर आ चुका है। उसके बाद आपको शेप्स आउटलाइन पर क्लिक कर कर इसका आउटलाइन को ब्लैक कर देना है और ये जो येलो वाला पॉइंट दिख रहा है इसको दोस्तों आप चाहें तो कुछ इस प्रकार से आप डिजाइनिंग बना सकते हैं। अगर जो आपको ये अच्छा लगता है तो आप इस प्रकार से काम कर सकते हैं या फिर चाहें तो आप नॉर्मल यहाँ पर रख सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर इसको मैं सेट कर देता हूँ। जैसा कि दोस्तों आप अब यहाँ पर देख रहे हैं कुछ इस प्रकार से आपको कर देना है, जैसा कि आप अब यहाँ पर देख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों अब आपको क्या करना होगा, उसके बाद आपको दोबारा से वही ऊपर वाला जो अपने आपका जो नाम रहेगा स्कूल का उसको आपको कंट्रोल डी से डुप्लीकेट कर लेना है। डुप्लीकेट करने के बाद दोस्तों इसको आप सबसे पहले टेक्स्ट फील्ड में जाकर ब्लैक कर लीजिए। ब्लैक करने के बाद आपको यहाँ पर टाइप करना होगा id card. जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पर id card टाइप कर लिया है। उसके बाद इसको मैं पकड़ूंगा और यहाँ पर इसको अच्छे प्रकार से सेट कर लूँगा, जैसा कि आप अब यहाँ पर देख रहे हैं। उस उसके बाद दोस्तों इसमें मैं आउटलाइन लगा दूंगा। आउटलाइन लगाने के बाद यहाँ पर कलर पर क्लिक कर कर इसका कलर को मैं रेड रखूंगा। आप अपने अनुसार से कलर को रख सकते हैं। इसको भी यहाँ पर मैं सेट कर देता हूँ अपने अनुसार से।
तो कुछ इस प्रकार से दोस्तों आपको यहाँ पर काम कर लेना है। उसके बाद मैं दोबारा से इसी को कंट्रोल डी से डुप्लीकेट कर लिया हूँ। डुप्लीकेट करने के बाद दोस्तों इसका आउटलाइन को सबसे पहले मैं नो करूँगा और इसका जो टेक्स्ट में जो भी रहेगा स्टाइल उसको मैं अपने हिसाब से चेंज कर लेता हूँ। जो भी हमको पसंद आता है वो यहाँ पर मैं रखता हूँ। उसके बाद दोस्तों इसका कलर को मैं ब्लैक कर देता हूँ। ब्लैक करने के बाद यहाँ पर मैं लिखूंगा रजिस्ट्रेशन नंबर, तो इसको सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर टाइप कर देना है रजिस्ट्रेशन नंबर। कुछ इस प्रकार से मैं शॉर्ट में लिख देता हूँ रजिस्ट्रेशन नंबर। उसके बाद आपको डैश दे देना है। डैश देने के बाद दोस्तों जो भी रजिस्ट्रेशन नंबर आपका रहेगा वो यहाँ पर मैं टाइप कर देता हूँ। टाइप करने के बाद इसको पकड़ता हूँ और यहाँ पर इसका साइज को छोटा कर लेता हूँ और सेम टू सेम इसको यहाँ पर मैं एडजस्ट कर देता हूँ। यहाँ पर मेरा रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पर सेट हो चुका है दोस्तों। अब मैं क्या करूँगा, इसी को डुप्लीकेट कर लूँगा। कंट्रोल डी से मैं डुप्लीकेट कर लेता हूँ। अगर दोस्तों आप चाहें तो अभी भी फॉन्ट का स्टाइल को चेंज कर सकते हैं। चेंज करने के लिए जैसे कि इस पर मैं क्लिक किया, क्लिक करने के बाद इसको मैं सिलेक्ट करता हूँ और इसका जो भी फॉन्ट स्टाइल है वो हम चाहें तो अभी भी चेंज कर सकते हैं। तो मैं इसको कुछ इस प्रकार से मैं चेंज कर दिया हूँ और इसको भी मैं क्या करूँगा, कुछ इस प्रकार से चेंज कर दूँगा ताकि ये थोड़ा सा बेहतर लग रहा है, इसलिए मैं कर रहा हूँ। आप दोस्तों कुछ आप दोस्तों अपने अनुसार से चेंज कर कर देख लीजिएगा। अब चलिए यहाँ पर मैं जो भी स्टूडेंट का डिटेल लिखाएगा, जैसे कि उनका नाम क्या है, उनके पिताजी का क्या नाम है, उनका डेट ऑफ बर्थ क्या है, वह कौन से कोर्स कर रहे हैं। चलिए मैं सबसे पहले मैं टाइप कर देता हूँ। जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पर नेम, डॉटर ऑफ यानी कि पिताजी का नाम यहाँ पर लिखाएगा, डेट ऑफ बर्थ, कोर्स मैंने टाइप कर दिया है। तो आप भी यहाँ पर इंटर बटन को प्रेस कर कर नीचे आप चाहें तो और डिटेल को फिल कर सकते हैं। अब मैं क्या करूँगा, सारा को मैं सिलेक्ट कर लूँगा। सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों इसको यहाँ पर होम टैब पर आपको मिल जाएगा ऑप्शन लेफ्ट एंगल करने का, तो आपको लेफ्ट एंगल कर लेना है। उसके बाद दोस्तों इसमें पैराग्राफ पर क्लिक कर कर इसका जो स्पेस रहेगा उसको आपको यहाँ पर रिमूव कर देना है। रिमूव करने रिमूव करने के बाद दोस्तों आप चाहें तो थोड़ा सा साइज आप बढ़ा सकते हैं या फिर चाहें तो आप घटा भी सकते हैं। चलिए मैंने थोड़ा सा साइज को बढ़ाया है। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना होगा, उसके बाद आपको कुछ इस प्रकार से इसको थोड़ा सा आगे की ओर बढ़ा देना है और एक बार आपको टैब बटन को प्रेस करना है। टैब बटन को प्रेस करने के बाद आपको इस प्रकार से सिंबल देना है पॉइंट वाला, और यहाँ पर जो भी इनका नाम रहेगा वो मैं टाइप कर देता हूँ। तो दोस्तों आपने देखा कि मैंने यहाँ पर इनका नाम को टाइप कर लिया है। आ जाता हूँ नीचे आने के बाद दोबारा से मैं टैब बटन को प्रेस करता हूँ। उसके बाद मैं दोबारा से पॉइंट देता हूँ और जो भी इनके पिताजी का नाम है उस, उसको मैं यहाँ पर टाइप कर देता हूँ। उसके बाद दोस्तों मैं दोबारा से नीचे आता हूँ। उसके बाद इसमें भी मैं टैब बटन को प्रेस किया हूँ। उसके बाद मैं पॉइंट दिया हूँ। उसके बाद यहाँ पर मैं डेट ऑफ बर्थ जो भी रहेगा उसको आपको टाइप कर देना है। तो चलिए यहाँ पर मैं अपना डेट ऑफ बर्थ को भी टाइप कर लिया हूँ। उसके बाद उसके बाद आपको नीचे क्लिक करना है और इसमें दोस्तों आपको पॉइंट दे देना है, जो भी आप कोर्स कर रहे हैं उसको यहाँ पर आपको टाइप कर देना है। चलिए इनका मैं कोर्स लिख देता हूँ डी सी ए, ये डी सी ए कर रहे हैं तो इसलिए इसमें मैंने डी सी ए लिख दिया है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मेरा id card का जो भी काम था लगभग हो चुका है। अब दोस्तों मैं सिर्फ यहाँ पर जो प्रिंसिपल का सिग्नेचर लिखाएगा वो यहाँ पर मैं बॉक्स बना देता हूँ। उसे बनाने के लिए इसी को मैं क्या करता हूँ, कंट्रोल डी से डुप्लीकेट कर लेता हूँ। डुप्लीकेट करने के बाद इसी में मैं प्रिंसिपल टाइप कर देता हूँ। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पर प्रिंसिपल टाइप कर दिया है। उसके बाद आपको कुछ इस प्रकार से यहाँ पर इसको पकड़कर एडजस्ट कर देना है। इसका आउटलाइन कुछ इस प्रकार से इसमें बॉर्डर लगा देना है। जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं कि इसको यहाँ पर मैं अंडरलाइन कर दिया हूँ। तो कुछ इस प्रकार से आप कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर मेरा id card बनकर रेडी हो चुका है। दोस्तों आपने देखा कि कुछ इस प्रकार से आप ms word के अंदर id card को डिजाइन कर सकते हैं। अब चलिए हम इस id card को यूज कैसे करेंगे कहीं पर भी उसको मैं आपको समझा देता हूँ, क्योंकि यह तो दोस्तों काफ़ी बड़ा पेज में बना है तो इसको मैं छोटा पेज आपको कर कर दिखा देता हूँ। उसके लिए दोस्तों आपको क्या करना होगा, उसके लिए आपको यहाँ पर सर्च बार पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको इसमें स्नैपिंग टूल को सर्च करना है। जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हैं जब आप ये वाला टूल लिखिएगा तो आपके कंप्यूटर में आ जाएगा। तो इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको न्यू पर क्लिक करना है। न्यू पर क्लिक करने के बाद सिंपल सा आपको यहाँ पर id card के जो साइज है उस कुछ इस प्रकार से इसको यहाँ से क्रॉप कर लेना है। जैसा कि दोस्तों आप अभी यहाँ पर देख रहे हैं, क्रॉप करने के बाद दोस्तों आपका id card यहाँ पर बिल्कुल अच्छे प्रकार से आ जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर फाइल पर क्लिक करना है, सेव एज पर क्लिक करना है और इसको दोस्तों अपने लोकेशन पर इसको सेव कर देना है। चलिए मैं डेस्कटॉप पर इसको मैं सेव कर लेता हूँ। सेव करने के बाद आपको यहाँ पर सेव पर क्लिक कर देना है। तो मेरा आपका जो id card रहेगा सेव हो जाएगा दोस्तों, और इस id card को आप यूज कहीं पर भी कर सकते हैं। अब चलिए मैं डेस्कटॉप पर आपको दिखा देता हूँ क्या सेव हुआ तो किस प्रकार से दिख रहा है। जैसा कि दोस्तों आपको दिख रहा होगा यहाँ पर आपका id card आ जाएगा। मेरा यहाँ पर तो शो कर रहा है, तो इस पर दोस्तों मैं डबल क्लिक कर कर इसको मैं ओपन कर लेता हूँ। जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मेरा id card आ चुका है और इस id card का यूज़ दोस्तों आप कहीं पर भी कर सकते हैं। तो दोस्तों आपने देखा कि आप ms word के अंदर कुछ इस प्रकार से id card design कर सकते हैं। अगर जो यह वीडियो आपको ठीक लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि हम कंप्यूटर से रिलेटेड इसी प्रकार से वीडियो बनाते रहते हैं। वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।